जो लोग सरकारी नौकरी की तैयारी करते हैं या फिर किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं, तो हम लाए हैं पंद्रह बहुत ही महत्वपूर्ण GK के सवाल जो कि आने वाले परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। हमारा पहला सवाल है, भारतीय कला भवन कहाँ बना है? आपका ऑप्शन है ई झांसी में, बी वाराणसी में, सी मऊ में या डी मथुरा में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी वाराणसी में। इसका उत्तर होगा। हमारा दूसरा सवाल है, ऐसा कौन सा जानवर है जो सोता नहीं है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए मेंढक, बी बुलफ्रॉग, सी घोड़ा या ऑप्शन डी गधा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी बुलफ्रॉग। हमारा उत्तर होगा। हमारा तीसरा सवाल है, पोल वॉल्ट का बादशाह किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ई रियान बोथा को, बी सगे बबका को, सी एम्मा जॉर्ज को या डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सगे बबका को। इसका उत्तर होगा। हमारा चौथा सवाल है, संसार में सबसे लंबा वृक्ष कौन सा है? आपका ऑप्शन है E Pinus, B Sequoia, C Ephedra या ऑप्शन डी यूकलिप्टस। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सिक्युआ। इसका उत्तर होगा। हमारा पांचवा सवाल है, एक मक्खी के पास कितने पंख होते हैं? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए तीन, बी चार, सी नौ या डी दो। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी चार। इसका उत्तर होगा। दोस्तों, रोजाना ऐसे ही सामान्य ज्ञान की मज़ेदार नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल GK टीच हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन वाले बटन को ऑन कर लीजिए। हमारा छठवां सवाल है, चपचार कूट त्योहार किस प्रदेश में मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए असम में, बी मिजोरम में, सी कर्नाटक में या डी सिक्किम में।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी मिजोरम में। इसका उत्तर होगा। हमारा सातवां सवाल है, भारतीय वायुसेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए 8 अगस्त को, बी 8 मार्च को, सी 8 अक्टूबर को या डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 8 अक्टूबर को। इसका उत्तर होगा। जानकारी के लिए बता दें, अविभाजित भारत में 8 अक्टूबर 1932 को ही रॉयल इंडियन एयरफोर्स की स्थापना हुई थी। तब यह औपनिवेशिक शासन के अधीन थी। इसी तारीख को भारत में वायुसेना दिवस के तौर पर हर साल मनाया जाता है। हमारा आठवां सवाल है, भारत विश्व कप क्रिकेट का पहली बार चैंपियन कब बना था? आपका ऑप्शन है ई उन्नीस सौ उन्यासी में, बी उन्नीस सौ तिरासी में, सी उन्नीस सौ सतासी में या ऑप्शन डी 2011 में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरासी में। हमारा सही उत्तर होगा। हमारा नौवां सवाल है, लावणी भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश का, बी छत्तीसगढ़ का, सी महाराष्ट्र का या डी गुजरात का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र का। इसका उत्तर होगा। हमारा दसवां सवाल है, इंग्लैंड में गृहयुद्ध कितने वर्षों तक चला था? आपका ऑप्शन है ई चार वर्ष तक, बी सात वर्ष तक, सी दो वर्ष तक या डी दस वर्ष तक। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सात वर्ष तक। हमारा उत्तर होगा। सवाल नंबर ग्यारह, सबसे शक्तिशाली मराठा शासक कौन थे? आपका ऑप्शन है E Balaji Vishwanath, B Chhatrapati Shivaji, C Chhatrapati Shahuji या ऑप्शन डी बालाजी बाजीराव। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी छत्रपति शिवाजी। इसका सही उत्तर होगा। सवाल नंबर बारह, सर्वाधिक ऊर्जा उत्पादक आहार किससे मिलता है? आपका ऑप्शन है ई अनाज से, बी फल से, सी सब्जियां से या ऑप्शन डी दालें से।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए अनाज से। इसका उत्तर होगा। सवाल नंबर तेरह, लीची का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? आपका ऑप्शन है ई भारत देश, बी नेपाल देश, सी रूस देश या ऑप्शन डी चीन देश। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए भारत देश। इसका सही उत्तर होगा। सवाल नंबर चौदह, भारत में कितने राज्य बंगाल की खाड़ी के किनारे हैं? आपका ऑप्शन है ऑप्शन ए दो, बी तीन, सी चार या डी पाँच। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चार हमारा उत्तर होगा। सवाल नंबर पंद्रह, सारनाथ उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? आपका ऑप्शन है ई वृंदावन के निकट, बी वाराणसी के निकट, सी श्रावस्ती के निकट या डी प्रयाग के निकट। आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी वाराणसी के निकट। इसका जवाब होगा। हमारा अगला सवाल आप सबके लिए है, चार मीनार कहाँ स्थित है? आपका ऑप्शन है ई दिल्ली में, बी हैदराबाद में, सी औरंगाबाद में या ऑप्शन डी आगरा में। इस प्रश्न का उत्तर आप सबको कमेंट बॉक्स में बताना है। प्रिय मित्रों, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। और रोजाना ऐसे ही सामान्य ज्ञान की नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Gk Teach Hindi को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन वाले बटन को ऑन कर लीजिए, जिससे आपको ऐसे ही नॉलेज को बूस्ट करने वाली न्यू वीडियो देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।